बजट एक्शन कैमरा थोड़े में थोड़ा ज्यादा अच्छा मिल जाए चलिए देखते हैं एक ओर एक्शन कैमरा को जो बजट में इतना ज्यादा भारी नहीं है इसकी फीचर्स के सामने कौन है वो सबसे पहले डिपे को खोलते हैं कैमरा ब्रेव 7 आकासो की तरफ से और देखते हैं कि क्या ये कैमरा आपके लिए पैस्ट एक्शन कैमरा हो पाएगा अलग टाइप की कुछ पैकेजिंग है इस तरीके से ये एक यूनीक टाइप का एक्सपिरियंस आपको होगा किसी एक्शन कैमरा को इस तरह की पैकेजिंग के साथ देखके यहाँ पे इसके उपर ये प्लास्टिक का एक माउंट लगाया गया है और इसको माउंट करके ही दिया गया है सबसे उपर आपको एक्शन कैमरा दिखाए दे जाता है हाला कि ये एक रिन्यूड प्रोडेक्ट है बट आप देख सकते हैं यहाँ पे एस इट इस जो स्टीकर वगेरा है वो है पीचे की तरफ भी देखा जाए तो कोई स्टीकर यहाँ से नहीं हटाया गया थोड़े असा दस पार्टिकल्स नजर आते हैं बट यूज का कोई मार्क इस तरह का नजर नहीं आ रहा है खोल के देखेंगे इस डिब्बे को तब पता चलेगा कि अंदर क्या है यह बहुत सारी अक्सेसरीज हैं एक एक करके देखतें पैटरी चार्जर और काफी सारे मांग यह एक यू लंबाशा बाल भी आया है साइद आपको दिखाई ना दे इट मींज वाव लेंथ तो काफी जदा है इतनी लंबी तो इस बाल की लेंथ है इसका मतलब पहले कहीं ने कहीं किसी लेडी ने यूज किया होगा एक पैटरी तेरा सो पचास है में रिमोट इसका एक और बाल आ गया क्या बात हुई शेंपू अगेरा ढंका करना चाहिए था ना यूज बहुत जाता है और अभी तो इसके अंदर और भी पड़े हैं इतने निकाल लेंगे यह एक रिमोट है यहाँ पे स्टर बटन पावर ओन ओफ के लिए और यह पता नहीं यूज करेंगे तब देखेंगे यहाँ पे USB के थुरू इसको चार्ज भी कर सकते हैं आप अपने हाथ के उपर इसको लगा सकते हैं तो इसके लिए स्ट्रैप के लिए जखे दी गई है और एक और बैटरी दोनों बैटरी आउट ओफ तक कैमरा मिलती हैं बस इतना कुछ सामान था इस डिपे के अंदर और स सबसे उपर यह कैमरा निकल गया है सबसे उपर यहाँ पर लेंस दिया गया है और यहाँ पर इस लेंस को आप हटा भी सकते हैं अच्छी चीज यह है डिफरेंट टाइप का कोई आप फिल्टर वगराल यूज़ करना चाहें तो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं वाटर की तरफ देखा जाए तो इस तरीके से यहां से यह बैटरी कंपार्टमेंट बनता है यहां हम बैटरी लगा देते हैं इसके अंदर लिखा हुआ भी है कि यह एरो बिग स्क्रीन की तरफ होना चाहिए साइड में देखें तो यहां आपको मिल जाता है मेमोरी कार्ड के की जड़त नहीं है इसके अंदर ऊपर की तरफ देखा जाए तो एक बटन है और यहां पर वाइफाई का सिंबल दिया गया है उसके साथ यहां वे एक LED है और यह माइक साइड में देखें तो यहां पर भी एक माइक की जगह दी गई है और दो यह बटन है अपन डाउन के लिए फ्रंट स्क्रीन यह है और बैक स्क्रीन पर इस तरह का दिखाए देता है और यहां पर अकासो की ब्रांटिंग अब करते हैं इसको स्विच ओन वाओ अकासो ब्रेव सेफ़ है और देखें ओपर इंडिकेटर ओन होता है पीछे से भी तो यहां पर यह रेड कलर की लाइट आपको दिखाए देगी चार्जिंग के दोरान अला कि चार्ज करने के जरूरत नहीं है क्योंकि पहले अल्रड़ी इन्होंने यह दे रखा है च एक नए टाइप का रिमोट एक प्लस पॉइंट है और साथ में बैटरी चार्चर जो इसको हमेशा ओन रखेगा एक्शन कैमरा की कोई सबसे इंपोर्टन फीचर है तो वो है रफ्यूज वाटरप्रूफिंग आप कहीं पे भी रेकोर्ड कर रहे हों पाने में गिर जाए ब बाहर तो सही है पर अंदर इसके maximum resolution की बात करें तो 4K 30fps तक आप इसके अंदर वीडियो रेकोर्ड कर पाएंगे 2K के अंदर 60fps 1080p 90fps और 720 अगर आप रेकोर्ड करना चाहें तो 120fps तक इसके अंदर रेकोर्ड किया जा सकता है जो एक सबसे इंपोर्टन शेटिंग जो आप त कि आप बड़ी ज्यादा बड़ी वीडियो को अपने मेमरी कार्ड के अंदर सेव कर पाएंगे ये काफी अच्छी फीचर इसके अंदर दी है उसके बाद कुछ सारी फीचर जो लगबग सभी कैमराज के अंदर मिल जाती है वो इसके अंदर भी है पर यहां पर आपको इन-build, filters और उसके साथ Scene का भी option आपको मिल जाता है कि आप किस जगह पर record कर रहे है वाइस गंट्रोल का option मिल जाता है और एक होर important feature है यहां पर आप different angles के उपर अपने नीर के अकोर्डिंग वीडियो को record कर पाएंगी 170 degree maximum wide angle है इसका और आप 140, 110, 70 तक के वीडियो के अंदर आप record कर पाएंगे 70 degree हाला कि एक standard angle बन जाता है अगर आप normal portrait वीडियोज ले रहे हैं तो उसमें भी आपकी vlogging के अंदर काफी help करने वाला है diving mode, remote control का option यहाँ पे दिया गया है wind noise reduction देखिए सबसे अच्छी चीज यहाँ पर यह दो important मिलती है जो आपको सिर्फ high-end cameras के अंदर ही देखने को मिलती है वो है ISO, ISO का control यहाँ पे आपको मिलता है so that कि आप noise को minimum कर पाएं उसके साथ साथ यहाँ पे WDR का option भी आपको मिलता है so that जो आप clear grading करना चाहते हैं वो आपके test के according हो power frequency का option और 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 भी कई सारे features यहाँ पे आपको इसके अंदर मिल जाएंगी चलिए अब एक बार देखते हैं इसके remote control को यह है इसके साथ मिलने वाला remote अब नीचे की तरफ देखा जाए तो यह एक charging port दिया गया है USB बट यह sadly micro USB है जबकि आप camera के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे USB type C port दिया गया है यह गड़बड है cable आपको different चाहिए की इस remote को first time काम करने के लिए हमें यहाँ पे इसको pair करना पड़ेगा अपने camera के साथ settings में जाके यहाँ से settings में जाएं और यहाँ से आपको मिलेगा remote control का option इसको own कर देना है और उसके बाद यह इस camera के साथ pair होगा आपको क्या करना है यहाँ पे इस button के उपर long press करना है दोनों button को अब यहाँ पे यह time show हो गया time show हो जैसे ही होता है इसका मतलब यहाँ पे black out हो चुकी है यह चिज़े अब इसका मतलब यह इसके साथ pair हो चुका है यह फोटो या वीडियो चेंज करने के लिए यह mode button है इस button की help से फोटो या वीडियो में चेंज कर सकते हैं और यह button है recording start करने के लिए यहाँ पे time भी दिखेगा आपको कि कितनी recording हो चुकी है उसके साथ साथ कुछ चीज़े और भी इसके उपर डिस्पले बैटरी है memory card है उससे संबंदित कुछ चीज़े और है आप recording बंद करना चाहें तो यहाँ से इसको बंद कर सकते हैं photo mode में change करना चाहें इस तरीके से photo mode में और यहाँ पर दिख जाएगा कितनी memory रहती है कितने photos आप ले सकते हैं photo लेने के लिए again आप यहाँ से click करेंगे अगर आप कुछ menus यहाँ पर select करना चाहें तो इस button के उपर tap करेंगे तो आपको different different video से related options मिल जाएंगे यहाँ पर tap करेंगे तो photos related आपको कई सारे options इसके अंदर दिखाये देंगे जिसके अंदर wifi on, breast mode, self timer वो सारी options यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और इस side button को नीचे की तरफ long press करने से आप front screen के अंदर जा पाएंगे इस तरीके से wifi on करके आप phone के साथ इसकी app को connect कर सकते हैं इसके लिए जिस app की आपको ज़रुत पड़ेगी वो app है आकासो go उसका प्ले स्टोर से आप इस app को डाउनलोड कर सकते हैं और यहां से आप device के अंदर जाएं और सबसे पहले जरूरी है कि आप अपने wifi के साथ इसको connect कर ले क्योंकि यह चीज़ धान रही कि इसके अंदर wifi on हो और शेम टाइप का हो यहां से connect के उपर जाएं यहां से connect हो चुका है अब चलते हैं connect camera के साथ वे सारी settings मिलती है white balance वगरा set कर सकते हैं loop recording वगरा वो सारी settings आपको मिल जाती है बट जो सबसे बड़ी problem थी वो यहां पर soul होने वाली है क्योंकि इस app के अंदर आपको मिलता है edit का option आप अपने videos को photos को यहां से direct select करके edit कर पाएंगी इसी app के अंतर मैं एक video लेता हूँ and next एक यह सारे options मिल जाते हैं और इसकी जो unboxing video है उसको मैंने इसी phone से इसी app के थुरू edit किया है किसी भी phone पर यह काम करेगी और काफी अच्छा option आपको यहां पर मिल जाते हैं stickers वगेरा और वो सारी चीजें आपको यहां पर मिल जाएंगी खाफी सारे effects जो आपको चाहिएं तो editing का मामला आपके लिए soul होने वाला है with the help of this camera तो और आल budget के according जो features इन्होंने दी हैं वो बहुत अच्छी लगी मुझे full control वहीं होगा जो आप चाहेंगे इतना सब तो ठीक है पर budget थोड़ा सा ज़्यादा 10,000 से और 15,000 के नीचे और अगर आप renewed product लेते हैं तो वो 10,000 से जमेंट में renewed product भी अच्छे होते हैं पैसा बचा देते हैं मैं कई बार खरीच चुका हूँ renewed product को पर कई बार अच्छे offers मिल जाएं तो सब budget में आ जाता है नया ओ या पुराना और भी कम ओफर आते रहते हैं लिंक नीचे description में हैं ओफर चेक करते रहें जब भी आपके budget के अंदर आए खरीद लें पर सबसे ज़रूरी चीज़ video quality कुछ video और photo sample यहां देखिए details में next video में बात करेंगे और ज़्यादा original samples देखना चाहते हैं तो link नीचे description में देदूँगा वहाँ पे आप उनको देख सकते हैं और फिर और उनको देखने के बाद अगर आपका कोई question या सुजाओ हो तो नीचे comment section में ज़रूर लिखिए so that की next video में जब उसका detailed quality review करेंगे उसके बारे में बात कर सकें तो अब आप देखिए उन photos and videos को मैं मिलता हूँ आपसे next video के अंदर so this was all about for the day thank you very much कर वाद में बात कर सकते हैं ताइ ठाइ कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल